Hello friends, welcome to our channel doctor Sachin Thakkar. Friends, India में सबसे ज़्यादा डेथ हार्ट डिसीज़ के कारण होती है। कई बार तो ऐसा सुनने में आता है कि 20 या 25 साल के लड़के को Heart Attack आया। तकरीबन 25% डेथ इंडिया में हार्ट डिसीज़ के कारण ही होती है, यानी कि हर चार में से एक डेथ के पीछे हार्ट डिसीज़ ही मेन रीज़न होता है। और पिछले 20 साल से हार्ट डिसीज़ इंडिया में कुछ ज़्यादा ही बढ़ गया है और इसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न है unhealthy lifestyle. It includes unhealthy food, no physical activity and consumption of tobacco. हमें या हमारी फैमिली में से किसी को भी हार्ट डिसीज़ ना हो, इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, क्या अवॉइड करना चाहिए, क्या खाना चाहिए, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सो एंड तक ज़रूर देखें। सबसे पहले बात करते हैं हमें क्या अवॉइड करना चाहिए और किस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला है don't smoke, दूसरा है do regular physical activity, third है maintain a healthy weight, fourth है गेट गुड क्वालिटी स्लीप और फिफ्थ है टेक हार्ट हेल्दी डाइट। और क्या डाइट में लेना चाहिए ये मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। सबसे पहले बात करते हैं आपको क्या डाइट में नहीं लेना है। Salt, sugar, excessive carbohydrate, saturated fat and trans fat, इन सबको आपको लिमिट में ही लेना है। Fast food, fried food, chips, ice cream, cakes, cookies, white bread, white rice, soda, इन सब चीज़ों को आपको अवॉइड करना है। अब बात करते हैं कुछ ऐसे फूड के बारे में जो आपके heart ko healthy रखने में मदद करते हैं। सबसे पहला है नट्स। नट्स में अनसेचुरेटेड फैट होते हैं जो कि हेल्दी फैट है और ये आपके लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन यानी कि बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करते हैं। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड होते हैं जो इरेगुलर हार्ट रिदम को प्रिवेंट करने में मदद करते हैं। नट्स में फाइबर एंड प्लांट स्टेरॉल होते हैं जो कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने में मदद करते हैं। डेली 25 से 30 ग्राम अनसॉल्टेड अनबॉइल्ड नट्स आपके हार्ट के लिए बहुत ही हेल्दी है। दूसरा है फ्रूट्स। जो लोग डेली फ्रूट्स खाते हैं उनको हार्ट डिसीज होने के चांसेस 40% कम होते हैं। अब बात करते हैं कौन से फ्रूट्स खाने चाहिए। सबसे पहला है एप्पल। डेली एक से दो एप्पल खाने से हार्ट डिसीज से डेथ होने के चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। एप्पल में सॉल्यूबल फाइबर्स होते हैं जो ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने में मदद करते हैं। ऑरेंज। ऑरेंज एक लो कैलोरी फ्रूट है जिसमें सैचुरेटेड फैट और कोलेस्ट्रॉल बिल्कुल भी नहीं होता है। ऑरेंज में डाइटरी फाइबर, साठ से ज़्यादा टाइप के एंटीऑक्सीडेंट और पोटेशियम होता है, इसीलिए ऑरेंज आपके हार्ट के लिए बहुत ही हेल्दी है। कीवी। कीवी में फाइबर और पोटेशियम की मात्रा ज़्यादा होती है, इसीलिए वो हार्ट हेल्थ को सपोर्ट करता है। पोटेशियम की मात्रा ज़्यादा लेने से और सोडियम की मात्रा कम लेने से कार्डियोवास्कुलर डिसीज होने के चांसेस बहुत ही कम होते हैं। दूसरे कुछ फ्रूट्स की बात करें तो बनाना, पाइनएप्पल और वाटरमेलन भी आपके हार्ट के लिए बहुत ही हेल्दी है। थर्ड है वेजिटेबल्स। सबसे पहले बात करते हैं ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स के बारे में। Green leafy vegetables vitamin, minerals और एंटीऑक्सीडेंट का बहुत ही अच्छा सोर्स है। ये आपके ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करता है और आर्टियल स्टिफनेस को भी कम करता है। कुछ स्टडीज़ के मुताबिक ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स ज़्यादा खाने से हार्ट डिसीज़ के चांसेस 16% कम होते हैं।
टोमेटोज। टोमेटो ऑक्सीडेटिव डैमेज और इन्फ्लेमेशन से बचाता है। लाइकोपिन की मात्रा कम होने से Heart Attack और स्ट्रोक आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। टोमेटो में लाइकोपिन की मात्रा ज़्यादा होती है, इसीलिए डेली एक से दो टोमेटो आपको Heart Attack और हार्ट स्ट्रोक से बचाने में हेल्प करता है। गार्लिक, इसमें एलिसिन होता है जिसकी बहुत सारी थेराप्यूटिक इफेक्ट है। गार्लिक बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने में हेल्प करता है, आपको ब्लड क्लोट्स और स्ट्रोक से बचाने में हेल्प करता है। कैरेट्स, ये कैरेटिनॉइड्स का बहुत ही अच्छा सोर्स है जो कि एक पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है और आपको Heart Disease से बचाता है। Onions, onion sulphur containing phytochemicals का बहुत ही अच्छा सोर्स है जो कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है और आपको Heart Disease से बचाने में मदद करता है। फोर्थ है ओट्स। ओट्स एक बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है ब्रेकफास्ट के लिए। ओट्स में omega three fatty acid, folate और पोटेशियम होता है। ओट्स एक फाइबर रिच फूड है जो आपको बैड कोलेस्ट्रॉल यानी कि एलडीएल को कम करने में मदद करता है। ओट्स वेट लॉस और ब्लड शुगर लेवल को कम करने में भी मदद करता है और आपके heart ko healthy रखने में मदद करता है। फिफ्थ है बीन्स एंड लेग्यूम्स। बीन्स में फाइबर एंड पोटेशियम होता है। इसमें saturated fat, trans fat, cholesterol और सोडियम नहीं होता है, इसलिए ये आपके heart ko healthy रखने में मदद करता है। Beans and legumes blood pressure को मेंटेन करता है और कार्डियोवास्कुलर डिसीज और स्ट्रोक से आपको बचाता है, इसीलिए बीन्स एंड लेग्यूम्स एक हार्ट हेल्दी फूड है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने आपको कुछ ऐसे फूड के बारे में बताया जो आपके हार्ट के लिए बहुत ही हेल्दी है। इसे आप अपने डेली डाइट में ज़रूर ऐड करें। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना ना भूलें। कोई क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसे ही नए वीडियोस पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Dr. Sachin Thakkar को।